ठीक है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज, मैं हूं विनीता मिश्रा। AK forty seven hand grenade और कई हथियार बरामदगी मामले में anant singh फिलहाल patna के beurjail में बंद हैं और anant singh को आज कड़ी सुरक्षा के बीच patna के beurjail से निकालकर उन्हें एक बार फिर से Barh Court में पेश किया गया। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ही उनका वायरल एक ऑडियो वायरल हुआ था, जिसमें उन्हें दो दिनों की रिमांड पर पुलिस ने ली थी, तमाम पूछताछ की गई और उसके बाद उन्हें वापस patna के beurjail भेज दिया गया था। लेकिन आज एक बार फिर से पेशी के दौरान उन्हें Barh Court लाया गया और क्या कुछ वहां पे Barh Court में पेशी के दौरान हुई, हमारे सहयोगी ज्ञान बताएंगे। जी ज्ञान।
देखिए विनीता, मैं बता दूं किसी की न रुतबा बदला न चाल बदला, सिर्फ बदली है तो समय बदली है। और anant singh के बारे में ये कहना कहीं से भी अगर कहा जाए कि कोई अतिशयोक्ति नहीं होगा, क्योंकि anant singh उसी प्रकार से आज कोर्ट में पेश हुए जिस प्रकार से उनका रौब रहता है, जिस प्रकार से वो अन्य जगहों पर जाया करते हैं। वो मोछ पर हाथ दे करके, ताव दे करके वो आए कोर्ट में और वही उनके चेले चपाटी, वही उनके समर्थक उनका पैर छूते नजर आए और उसी अंदाज में वो कोर्ट में पेश हुए। मैं आपको बता दूं किसी की पंडारक में ऑडियो वायरल मामले में इनकी पेशी हुई है और वो लगातार इसमें पेशी दर पेशी पेश किए जा रहे हैं। एक ए के फोर्टी सेवन मामले में बतौर वो तो सजायाफ्ता हैं ही और वो आपको beurjail में है, बंद हैं। और पंडारक की पुलिस जो है ये आपको ऑडियो वायरल मामले में उनको ली है और पेशी के लिए आज पेश किया गया है। वहां पर भी पहुंचते के साथ कोर्ट में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था थी। कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच में जैसे ही anant singh आए, उनके समर्थक की हुजूम लग गई और हुजूमों के द्वारा लगातार anant singh जिंदाबाद के नारे लगने लगे और उनके पैर छूने का एक सिलसिला चल पड़ा और इनके चेहरे पर तनिक भी सिकन नहीं लगा किसी कि हाँ मैं एक पेशी के लिए आया हूं। anant singh जैसे रौबीले अंदाज में जाने जाते हैं, वही अपने मोछ पर ताव देते हुए और वही काला चश्मा पहने हुए उसी अंदाज में कोर्ट में पेश हुए। और पेशी के बाद वहां से पंडारक पुलिस उनको बजाबते सुरक्षा में उनको beurjail लेके जाकर के शिफ्ट कर दी। ये पहली बार नहीं है किसी कि वो Barh Court में पेश किए गए। इसके पहले भी आप जैसा जानती हैं कि इसके पहले भी anant singh को पेश किया गया था और वो ऑडियो वायरल मामले में सैंपल टेस्ट में जो इनका पॉजिटिव पाया गया था उसको लेकर के कई बार पूछताछ भी हुई, दो दिनों के रिमांड भी लिया गया था। उसमें अभी बहुत कुछ निकलना बाकी है, लेकिन आज फिर उसी मामले में पेशी हुई है और सिर्फ इन्हीं की नहीं पेशी हुई, इनके एक राइट हैंड कहे जाते हैं लल्लू मुखिया, उनकी भी इसी मामले में पेशी हुई है और वो भी उसी अंदाज में पेश हुए कि जिस अंदाज में अगर anant singh के साथ जैसे वो देखे जाते थे लल्लू मुखिया और उनके खासमो खास माने जाते हैं, वो भी इसी अंदाज में पेश हुए। और उनका एक जलवा जिसको कह सकते हैं कि anant singh की जलवा या लल्लू मुखिया की जो जलवा है वो जलवा बरकरार है और उनमें तनिक भी चेहरे पर सिकन नाम का चीज नहीं है किसी कि anant singh एक सजायाफ्ता हैं या आरोपी हैं। वो उसी प्रकार जिस प्रकार बाढ़ के राजा बाबू कहे जाते हैं वो राजा के अंदाज में ही पेश हुए और आंखों पर चश्मा और मूछ पर ताव देते हुए कोर्ट में पेश हुए।
जी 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 ज्ञान, अभी जो दो दिन के लिए वो पुलिस रिमांड पर थे, anantsingh जो दो, दो दिनों की रिमांड पर थे, तो पुलिस ने उस दौरान उनसे सवाल पूछे कि आप bholasingh को कैसे जानते हैं, क्योंकि bholasingh की हत्या की साजिश रचने वाला ही एक ऑडियो वायरल हुआ था। तब anantsingh ने कहा था कि bholasingh एक अपराधी है और वो मुझे फंसाने की कोशिश करता है, वो मेरा दुश्मन है, इसी कारण मैं उन्हें जानता हूँ। और उसी मामले में आज उनकी पेशी हुई है और जैसा कि आपने बताया कि पेशी के दौरान तमाम जो उनके समर्थक थे, हुजूम वहां उमड़ पड़ा, लोग उनका पैर छू रहे थे और इस पर anantsingh ने मुस्कुराकर उन समर्थकों का जवाब दिया है।
देखिए, anantsingh ने साफ तौर पर हर समर्थकों का अभिवादन किया और अपने मुस्कुराहट से ही अभिवादन किया, बशर्ते कि अपने मुंह से कुछ नहीं बोला उन्होंने, सिर्फ सिर्फ ये एक अभिवादन के स्वरूप में उन्होंने सबको आशीर्वाद दिया, धन्यवाद दिया। लेकिन anantsingh का जो मुख्य बिंदु है, विनीता अगर मैं बोलता हूं कि जो मुख्य बिंदु है कि उनके चेहरे पर थोड़ी सी भी अगर सिकन की बात की जाए, वो थोड़ी सी भी सिकन नहीं थी। रह गई बात पूछताछ में बहुत सारे एएसपी लिपि के द्वारा लिस्ट तैयार किए गए थे, सवालों के लिस्ट तैयार किए गए थे। उन लिस्टों में उन्होंने साफ तौर पर कुछ सवालों का हाँ में जवाब दिया, कुछ सवालों का ना में जवाब दिया। जो खुलकर कह सकते हैं वो बहुत कुछ patna पुलिस के हाथ नहीं लगी है। और उन्होंने सिर्फ और सिर्फ ये कहा कि मुझे याद नहीं है, मैं इस नहीं जानता हूं, मैं सिर्फ उनको एक विरोधी के तौर पर जानता हूं। तो बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जो अभी उलझे पड़े हैं, जो patna पुलिस को खोज नहीं है। लेकिन anantsingh एक कहा जा सकता है कि एक परिपक्व जिसको कह सकते हैं, या मतलब कि पहले से उनको मालूम है कि patna पुलिस क्या-क्या हमारे प्रति रणनीति बना चुकी है और कैसे हमें उन्हें हैंडल करना है और कैसे इस समस्या से निजात पाना है, वो भली भांति जानते हैं। उस प्रकार से एक होता है किसी की आप कोर्ट में पेशी के लिए गए हैं, चेहरे मुरझाए पड़े हैं और आपके चेहरे पर वो चीज झलक जाती है, लेकिन anantsingh का कहीं से भी विनीता इस बात का झलक नहीं लगता है और वही रौबीला अंदाज और वही मूंछों पर ताव लेकर के आज भी उनकी पेशी हुई है।
जी वाकई, तो anantsingh के चाल ढाल और ना उनके रहन सहन में कोई बदलाव नहीं हुआ। भले वो कई दिनों से patna के beurjail में बंद हैं, दो बार पुलिस रिमांड पर जा चुके हैं, बावजूद इसके उनका वो रुतबा आज भी कायम है और उनका वो रुतबा आज Barh Court में सबके सामने देखने को मिला है। तो तमाम anantsingh से जुड़ी अपडेट्स हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। bihar और झारखंड के तमाम खबरों के लिए देखते रहिए एवी न्यूज़।